हेलो दोस्तों, Education Ka Adda चैनल में आप सब लोगों का स्वागत है। और आइए छत्तीसगढ़ में चल रहे निष्ठा प्रशिक्षण, जो कि दीक्षा ऐप, जिसका मोनो आप मोबाइल के स्क्रीन पर जहां पर कर्सर है देख पा रहे हैं, दीक्षा ऐप के माध्यम से हम निष्ठा प्रशिक्षण प्राप्त कर रहे हैं और इसका प्रथम मॉड्यूल अभी चल रहा है। इस बीच इस दीक्षा ऐप में कुछ बदलाव हुए हैं, परिवर्तन हुए हैं। साथ ही साथ शिक्षक साथियों के लिए ई पासबुक इसमें ऐड किया गया है। तो आइए आज हम इस वीडियो में जानेंगे ये कि ई पासबुक होता क्या है और कहाँ पर ये हमको देखने को मिलेगा। उससे पहले यदि आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और यदि आपको वीडियो देखने में कोई परेशानी हो रही है तो देखिए दोस्तों, जैसे ही आप जो है वीडियो को प्ले करते हैं, यदि आपको नीचे दिखाई नहीं देता, इस प्रकार नीचे दिखाई नहीं दे रहा है, तो इसके लिए आप क्या करें, देख पा रहे हैं यहाँ पर ब्रैकेट जैसा बना हुआ होता है, ये भी वाइट बैकग्राउंड की वजह से दिखाई नहीं दे रहा है।
हेलो दोस्तों, Education Ka Adda चैनल में आप सब लोगों का स्वागत है। और आइए।
जैसे ही आप इसको क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल में पूरा जो है यह दिखाई देने लगता है। तो इसको आप क्लिक कर लें, जिससे आपको वीडियो देखने में कोई परेशानी नहीं होगी। देखिए यहाँ पर ये दिया हुआ है, इसको जो है आप क्लिक करेंगे तो छोटा हो जाता है। उसके बाद पुनः यहाँ पर आप देखिए दिखाई दे रहा है, इसको क्लिक करें तो आपके पूरा स्क्रीन पर आ जाएगा, जिससे आप वीडियो को पूरा पूरा देख पाएंगे। आइए चलते हैं हम दीक्षा ऐप पर और हम आज बात कर रहे हैं दीक्षा ऐप में हुए बदलाव के बारे में। तो आप देख पाते हैं कि जैसे ही हम दीक्षा में ऐप को खोलते हैं, ये हमारा स्क्रीन हमको दिखाई देता है। यहाँ पर हम जाते हैं, हमको कोर्स दिखाई देने लगते हैं। जैसा कि अभी जो कोर्स चल रहे हैं, तीन कोर्स यहाँ पर दिखाई दे, दे रहा है। इसको हम स्लाइड करते हैं तो नेक्स्ट मॉड्यूल चौथा, पांचवा, छठवां भी हमको दिखाई देता है। और यदि हम जाते हैं प्रोफाइल पर, प्रोफाइल में जनरली हम जाते हैं हमारे अकाउंट को देखने के लिए, साथ ही साथ हम जाते हैं हमारे सर्टिफिकेट को भी देखने के लिए। दोस्तों यहाँ पर कोर्स में भाग लिया करके ऑप्शन रहता है, दिखाई दे रहा है तीन और तीन कोर्स हमको दिखाई दे रहे हैं। आपने कौन-कौन सा कोर्स कंप्लीट कर लिया, तो यदि आपने कंप्लीट कर लिया है तो पूर्ण या कंप्लीटेड दिखाई दे रहा है और बगल में सर्टिफिकेट भी हमको दिखाई दे रहे हैं। और एक है यहाँ पर जिसमें अभी अविरत लिखा हुआ है, इसका मतलब ये जो है पूर्ण नहीं हुआ है। तो इस प्रकार इतना चीज जो है पहले दिखाई देता था। आइए अब जो है दीक्षा ऐप में एक नया अपडेट आ गया है, तो हम उस अपडेट को कैसे जानें और ये ई पासबुक क्या है, यह प्रक्रिया हम कैसे करें, इसके लिए हमको जाना होगा सबसे पहले हमारे प्ले स्टोर पर, जहां से हम अपने कोई भी ऐप को डाउनलोड करते हैं। जिसके लिए प्ले स्टोर पर हम सर्च कर देंगे दीक्षा, दीक्षा हम लिख देंगे तो आप देख पा रहे हैं दीक्षा प्लेटफॉर्म स्कूल Education, इसको हम क्लिक करेंगे। देखिए यहाँ पर ग्रीन कलर में लिखा आ रहा है अपडेट। आप जैसे ही इस अपडेट के बटन को दबा देते हैं, दीक्षा ऐप जो है अपडेट होने लग जाता है। और अब जो है जब हम ओपन करेंगे तो अपडेटेड वर्जन को ओपन करेंगे। जैसे ही हम अपडेटेड वर्जन को ओपन करते हैं, देखिए ओपन का ऑप्शन आ गया है, क्लिक कर देंगे। फिर से वही प्रणाली यूज होती है और छत्तीसगढ़ सीजी का मोनो हमको दिखाई दे रहा है। और आप देख पा रहे हैं पहला स्क्रीन जो पुराने वर्जन में आता था वही स्क्रीन अभी भी आया है। जैसे मैं करता हूं कोर्स पर क्लिक, तो जो कोर्स हमको दिखाई दे रहे थे, मेरे राज्य के कोर्स, ये तीन कोर्स दिखाई दे रहे थे, अभी भी दिखाई दे रहे हैं। मैं लेफ्ट में स्लाइड कर देता हूं तो चौथा, पांचवा, छठवां भी हमको दिखाई दे रहा है। लेकिन अब हम चलते हैं कहाँ पर, प्रोफाइल पर। तो प्रोफाइल में जैसे ही जाते हैं, फिर से जो है हमारे आ, स्कूल के बारे में, अकाउंट के बारे में बताता है। और यहाँ पर देखिए अब आ गया है मेरे अध्ययन, है ना, वहाँ पर कोर्स में भाग लिया आता था। तो देख पा रहे हैं कि यहाँ पर एक जो कंप्लीट मैंने नहीं किया है वो अभी भी दिखा रहा है अविरत, और दो मैंने कंप्लीट किया है तो वो यहाँ पर भी दिखा रहा है पूर्ण। और जिसके बारे में आज हम जो है इस वीडियो को बत-, बनाए हैं वो है शिक्षार्थी पासबुक। यही है ई पासबुक। इसमें क्या होता है कि इसमें आप जितना भी कोर्स पूरा करते जाएंगे आपके पासबुक में ये सर्टिफिकेट एक साथ जो है आपको उपलब्ध कराया जाएगा। यही है शिक्षार्थी पासबुक, जिसकी जानकारी मुझे इस वीडियो में आप सब लोगों को देनी थी। ये ऐसा पासबुक है जैसे हम बैंक में पासबुक रखते हैं और वहां पर पूरे वित्तीय लेन देन का रिकॉर्ड होता है, वैसे ही रिकॉर्ड ये ई पासबुक है जो हमारे लिए है। और जितना भी हम, अ, कंप्लीट करते जाएंगे यहाँ पर सर्टिफिकेट जो है एकत्रित होते जाएंगे। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, और जिन साथियों ने अब तक हमारे Education Ka Adda चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।